हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवा रहे हैं तो आपको यहाँ पर कौन-कौन सी सावधानियाँ बरतनी हैं और आप किस तरीके से खाता खुलवा सकते हैं कि आखिर उसके चार्जेस कितने लगेंगे और इसी के साथ में उसके लिए डॉक्यूमेंट क्या-क्या होने चाहिए। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तब भी आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवा सकते हैं। इसी के साथ में अगर आपके पास आधार कार्ड भी नहीं है तब भी आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवा सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि अगर आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवा रहे हैं, मिनी ब्रांच में और मेन ब्रांच में आखिर अंतर क्या होता है। जो मेन ब्रांच होती है वो बड़ी ब्रांच होती है, उससे ही कनेक्टेड जो छोटी-छोटी मिनी ब्रांचें खोली जाती हैं अंततः, ताकि जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं वो SBI की बैंक से ही चाहें किसी दूसरे की बैंक से ही, ठीक है। पर हम इस video में बात कर रहे हैं SBI की, ठीक है। तो SBI ये चीज़ की फैसिलिटी देता है कि वो छोटी-छोटी ब्रांचें जहाँ तहाँ जैसे कि ग्रामीण क्षेत्र एरिया है तो वहाँ पर जाके खोल ली जाएँ, ठीक है। तो ऐसे में यह है कि वो वहाँ पर सारे ही काम कर पाते हैं पर वो बड़े लेवल पर काम नहीं कर पाते हैं। जैसे कि अकाउंट खोलना, तो वो वहाँ पर एक छोटा अकाउंट खोल देते हैं आपका, ठीक है। अब आपको यहाँ पर ये चीज़ की सावधानी यहाँ पर बरतनी है, अगर आपका अधिक बड़ा लेन देन है जैसे कि लाखों में, ठीक है, लेन देन है और आपको चेकबुक की भी ज़रूरत पड़ती है, इंटरनेट बैंकिंग की भी ज़रूरत पड़ती है, तब आप अपनी मेन ब्रांच में ही जाके खाता खुलवाएँ, ठीक है। वहाँ पर आपको एक हज़ार रुपये जो कि बीमा के देने पड़ेंगे, ठीक है, वो आपको कंपलसरी है, वो आपको लेना ही पड़ेगा, तभी आप खाता खुलवा पाएंगे, ठीक है, अन्यथा आप खाता नहीं खुलवा पाएंगे, शायद ही खोल दें वो, ठीक है, पर मुझे पता है कि वो जहाँ तक नहीं खोलेंगे, ठीक है। तो अगर आपका ज़्यादा लेन देन है तब आप मेन ब्रांच से ही खाता खुलवाएं, और आप चाहते हैं कि नहीं हमारा ज़्यादा कोई लेन देन नहीं है, ठीक है, जैसे कि महीने में या फिर साल में हमें एक आध लाख रुपए की ज़रूरत पड़ जाती है इकट्ठा, ठीक है, हालांकि दस पाँच हज़ार तो हर कोई निकालता ही रहता है जल्दी जल्दी, ठीक है। तो अगर आपका इस तरीके का लेन देन है तो आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवा सकते हैं। मिनी ब्रांच में खाता खुलवाने के लिए आपके पास अगर पैन कार्ड नहीं है तब भी आप खुलवा सकते हैं, आधार कार्ड नहीं है तब भी आप खुलवा सकते हैं। मिनी ब्रांच में खाता खुलवाने के लिए, छोटा खाता खुलवाने के लिए जैसे कि निवास आपके पास होना चाहिए या फिर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट होना चाहिए जो कि आपको ये साबित कर सके कि आप इंडिया के ही निवासी हैं और आप इस स्थान के निवासी हैं, आपके फादर्स वगैरह का उसमें नाम वगैरह होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में मैंने अपना खाता खुलवाया था, मूल निवास से भी खुलवाया था, पर वो छोटा खाता था तो मैंने वहाँ पर कटवा कर और अपना खाता मेन ब्रांच से खुलवाया था, ठीक है, जो कि वहाँ पर अधिक पैसे विड्रॉल और जमा, इसी के साथ में नेट बैंकिंग और यहाँ पर चेकबुक मुझे मिली थी, ठीक है। पर अगर आप मिनी ब्रांच से खाता खुलवाते हैं तो आपको वहाँ पर चेकबुक नहीं मिलेगी, आपको एटीएम कार्ड भी मिलेगा, उसकी भी एक लिमिट होगी, जैसे कि चालीस हज़ार रुपये ही निकाल सकते हैं आप 24 घंटे में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप मिनी ब्रांच से भी खाता खुलवाते हैं तो आपको वार्षिक यहाँ पर एक बीमा योजना लागू हुई हुई है और इसमें तीन योजनाएँ हैं, ठीक है। तो आप तीनों योजना में से कौन-कौन सी योजना लेना चाहते हैं और आपको एक यहाँ पर योजना योजना तो लेनी ही पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आ जाती है जैसे कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर वार्षिक प्रीमियम है जो कि सिर्फ आपको चार सौ छत्तीस रुपये में दो लाख रुपए का जीवन बीमा मिल रहा है। अगर आपकी किसी भी कारणवश मुक्ति हो जाती है और तो आपको दो लाख रुपए आपके परिवार वालों को दे दिए जाएंगे। अब इसी के लिए भी एक उम्र सीमित यानी कि निर्धारित की गई। अगर आपकी उम्र 18 साल से 50 साल है तब तो आप इस बीमा के पात्र हैं। अगर आप खाता खुलवाते हैं तो ये तो आपके ऊपर चेप ही दिया जाएगा, ठीक है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अगर आप वार्षिक प्रीमियम सिर्फ बीस रुपये पे करते हैं तो आपको दो लाख रुपए के दुर्घटना बीमा मिलता है, ठीक है। तो आपको इसमें बीस रुपये में मिलता है और इसी के साथ में यहाँ पर आपको टर्म कंडीशंस दी गई हैं कि अगर आपको कौन-कौन सी टर्म कंडीशंस आपको यहाँ पर फॉलो करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो वो आपको वहाँ पर ही जब भी आप प्रिंट निकाल कर देंगे बैंक वाले, ठीक है, उस पर आपके सिग्नेचर कराएंगे तो आप उस टर्म कंडीशंस को वहाँ पर पढ़ सकते हैं शांति से। अगर वो आपको कहें कि आप इस पर अंगूठा लगाइए, इसमें कुछ नहीं है, तो आप उनसे कह सकते हैं मैं अंगूठा नहीं लगाऊंगा, ठीक है, या फिर सिग्नेचर नहीं करूँगा, ठीक है। तो आप उनसे पहले उस स्लिप के लेकर पढ़ें आराम से, तब आप वहाँ पर करें, ठीक है। इसी के बाद में आ जाता है अटल पेंशन योजना। काफ़ी लोगों को ये पता नहीं होगा कि अटल पेंशन योजना क्या है। ये पहले थी अटल बिहारी वाजपेयी की तरफ से ये निकली थी योजना, ठीक है। इसमें क्या है, अगर आप 18 साल के हो जाते हैं तो आप यहाँ पर इस स्कीम में खाता अपना खुलवा सकते हैं। ये एक्चुअली में होता क्या है, आपके खाते से ही एक जुड़ी हुई स्कीम होती है, ठीक है। जैसे कि अगर आपकी 18 साल उम्र हो जाती है तो आप ये स्कीम चालू करवा सकते हैं अपने खाते पर, ठीक है। क्योंकि ये स्कीम मेरे एक खाते पर चालू है और मुझे एक्चुअली में पता नहीं था, जब मेरे 4-5 साल हो गए और मंथली के पैसे कटते थे तो उसके बाद में मैसेज आता था, ठीक है। तो मुझे बाद में पता चला, उसके बाद में मैंने ब्रांच जाके कांटेक्ट किया, मैंने सोचा कि आखिर पैसे कट रहे हैं तो वो कट किस चीज़ के रहे हैं, ठीक है। तो मुझे इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि ये सुविधा है अटल पेंशन योजना के आपके पैसे कटते हैं और इस वजह से आपके पैसे कट रहे हैं। इसका आखिर लाभ क्या होगा वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि अगर आप 18 साल के हो जाते हैं तो आपके बयालीस रुपये आपके खाते से कटने लगेंगे और लास्ट में आके आपको यहाँ पर एक हज़ार रुपये यानी कि मंथ आपको मिलने शुरू हो जाएंगे 60 साल के बाद, यानी कि 60 साल आपकी पूरी हो जाएगी तब, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप चाहें तो इस पैसे को एक साथ भी निकाल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने उसके बाद में इसे चलते ही रहने दिया, क्योंकि मैंने सोचा कि चलो चालीस बयालीस पचास रुपये ये ज़्यादा नहीं है, ठीक है, जो कि मंथली के कटते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर ज़्यादा बड़ी अमाउंट होती तो मैं इससे शायद बंद भी करा देता, क्योंकि लास्ट में जाके इससे हमें कुछ प्रॉफिट ही होगा, ठीक है। तो इस योजना में आप खाता खुलवाना चाहते हैं, इस योजना को जुड़वाना चाहते हैं तो आप जुड़वा सकते हैं और ऑटोमेटो ही आपके बैंक खाते से बयालीस रुपये पर मंथ के हिसाब से कटते जाएंगे। और ऐसा भी नहीं है कि जो आपके खाते में पैसे ख़त्म हो गए तो आपके यहाँ पर ज़्यादा अधिक पेनाल्टी लगेगी, तो वही एक रुपये मंथली की पेनाल्टी लगती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी video को लाइक करें और आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि आप छोटे बैंक में खाता खुलवाएं या फिर बड़ी बैंक में खाता खुलवाएं। तो दोस्तों दोनों ही बैंकों के बारे में मैंने आपको लमसम बता ही दिया है और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।